दोस्तो आज हम जानेंगे नीम के उप्योग से सेहत को होने वाले फायदे नीम में एक जड़ी बुटी है जो त्वचा और आंतरिक शरीर के लिए बहुत उप्योगी होती है ये कई रोगों को दूर करने में हमारी मदद करती है ये स्किन के साथ साथ हमारी शरीर के रोगों को भी दूर करती है क्यूंकि नीम में क्रमी नाशक, एंटी फंगल, एंटी डाइबिटिक, जिवानु रोधी और एंटी वाइरल जैसे गुन होते हैं इसका उप्योग विशेश रूप से त्वचा के लिए किया जाता है परंतु जो इस पेड़ के हिस्से होते हैं जैसे बीज, पत्ते, फूल और छाल इसका उप्योग कई रोगों को दूर करने में किया जाता है आयुरवेद के अनुसार इसमें हिलिंग याने कि घाव सही करने की श्रमता होती है हिंदू धर्म में देवी दुर्गा की पूजा के लिए नीम के पत्तों का इस्तमाल किया जाता है आये जानते हैं नीम के फायदे पहला फायदा है तुचा के लिए नीम का तेल तुचा की देखरेक के लिए उप्योगी होता है यह मुहासो को दूर करने और तुचा की लोज को बनाये रखने के लिए सबसे अच्छा सादन है कई सोंदर यह प्रसादन आपने देखी होंगे जैसे साबुन, शेंपू, बाम और क्रीम आदी में भी इसका इस्तमाल किया जाता है इसके लिए हमें क्या करना है कि पानी में कुछ पत्तियां नीम की उबाल कर और फिर इस पानी से नहान है यह हमें कई रोगों से दूर रखेगा जैसे कई लोगों को खुजली, कोल्ड सोर, एक्जिमा जैसी बिमारियां हो जाती है तो यह हमें तवचा संबंदित सभी बिमारियों को दूर करने में मदद करता है यदि हम इसका इस्तमाल करते हैं तो यह हमें धूर से भी बचा कर रखता है आप इसका उपयोग पाउडर बना कर भी कर सकते हैं जिससे यह खुजली और जलन से आपको दूर रखेगा नीम के पत्ते आतों की परिजीवी को हटाने और आतों को स्वश्ट रखने में मदद करते दूसरा फायदा है नीम के पत्ते वाइरस को निका सकते यह क्या करता है कि वाइरस को अवशोशित कर उसको खत्म करने का काम करता है ऐसा इसलिए है क्योंकि नीम में वाइरस को अवशोशित करने की श्रमता होती है नीम के अर्क में हरपीस वाइरस के लिए जहरीले स्त्रोत होते हैं जो इस चिकिच्चा में तेजी से सायता करते हैं नीम के पत्तों में तैयार चाय और धंडे घावो पर नीम मरहम के आवेजन से दाज जैसे लक्षन भी दूर हो जाते हैं तीसरा फायदा है यह हमारे दिल की बिमारियों को दूर करने के लिए असरदार होता है नीम के पत्तों में एक ऐसा प्रभावी रक्त कलिंजर होता है जो हमें दिल की बिमारियों को दूर करने में मदद करता है यदि हम इसका उबला हुआ पानी पीते हैं तो हमें मदुमे जैसी बिमारी को नियंतित करने में मदद बलती है नीम की पत्यों का अर्ग रक्त को सुद्ध करने और संक्रामक रोगों से बचने में किया जाता है नीम की पत्यां रक्त भाईकाओं को पतला करने में मदद करती है जिससे हमारी रक्त परिसंचरन में सुधा राता है और दिल की धरकन भी सही रूप में काम करती है यह हमारी नियमित दिल की धरकन को शांत करता है और रत्चाप को बनाया रखने में मदद करता है चोता फायदा है यह एंटी फंगल के रूप में काम करता है कई बार क्या होता है कि हमें सांस लेने या फिर फेफडे संबंदित कई भीमारी हो जाती है तो यह antifungal के रूप में हमारी इन भीमारियों को दूर करने में मदद करता है नीम इसके साथ साथ बालों को, तवचा को और नाखुनों को संक्रमित होने से भी बचाता है तो इसके लिए भी हमें नीम का उपयोग करना चाहिए यदि हमें हाथ पेरों में दाध हो जाते हैं या फिर खुजली जैसी समस्या होती है तो नीम का सेवन करने से इसमें तुरंत मदद मलती है पाचवा फायदा है यह मलेरिया की इलाज में उपयोगी है नीम का उपयोग मलेरिया बुखार को कम करने में सहायता करता है क्योंकि नीम में एक ऐसा तत्व पाय जाता है जिसका नाम होता है गेंदुनिन जो सबसे उपयोगी घटक होता है यदि हम नीम की पत्यों को कुचल कर खाते हैं तो इससे हमें मलेरिया को दूर करने में मदद मलती है नीम के पत्यों का सेवन करने से हमारा बुखार जल्द से जल्द खतम हो जाता है छटा उपा है कैंसर के हिलाज में दोस्तो नीम की छाल में लीमोनाइट जैसे एक तत्व होता है जो कैंसर और ट्यूमर को कम करने में मदद करता है तो यदि हमें cancer जैसी बिमारी है तो डॉक्टर की सहायता तो जरूर लेना चाहिए लेकिन हमें कुछ घरेलू उपाई भी करना चाहिए जिससे हमारी दूसरी बिमारिया कम हो सके साथवा उपाई है गठिया रोग के हिलाज में नीम के पत्तो बीजो और छाल में कुछ ऐसे गुन होते हैं जो हमारे दर्द और सूजन को कम करने में मदद करते हैं यह मासपेशों के दर्द और जोडों के दर्द से रात दिलाने के लिए सबसे उपयोगी है तो इसके लिए हमें नियमित रूप से नीम के तेल का उपयोग करना चाहिए अगला उपा है तवचा डोना इसके लिए आपको क्या करना है एक रूई की साहता से नीम के पानी में डुबो कर इसे अपने चहरे पर राद भर लगाय रखने देना है यह मुहासे, निशान, रंजगता और ब्लैक हेड्स को साफ करने में मदद करेगा इसके अलावा यह डैंडरफ और अधिक बालों के जढने का भी इलाज करता है कुछ ऐसी ही सेहत से जुड़ी बाते जानने के लिए हमारे चैनल दिल से देशी को सब्सक्राइब और लाइक कीजिए और अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताईए